नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राजीव और आप देख रहे हैं Biharwala Rjv यूट्यूब चैनल। दोस्तों आज की इस वीडियो हम रेलवे से जो अप्रेंटिसशिप का ट्रेनिंग करना चाहते हैं उनके लिए ये एक अच्छा सुनहरा मौका लेके आए हैं डब्ल्यू सी आर में। दोस्तों हाँ, डब्ल्यू सी आर यानी वेस्ट सेंट्रल रेलवे में अप्रेंटिसशिप का बहुत ज़्यादा मात्रा में वैकेंसी निकला है। आप अगर रेलवे से ट्रेनिंग करना चाहते हैं अप्रेंटिसशिप का और जो भी अप्रेंटिसशिप का जो फ़ायदा मिलता है वो सब कुछ उठाना चाहते हैं तो आप रेलवे से अप्रेंटिसशिप का ट्रेनिंग अभी कर सकते हैं। डब्ल्यू सी आर में फॉर्म निकला हुआ है, बहुत ज़्यादा मात्रा में विभिन्न ट्रेडों पे फॉर्म निकला हुआ है। तो आप जो है फॉर्म को भर के आपका अगर नंबर अच्छा है, आपका I T I और आपका समझ लीजिए I T I और उसके बाद टेंथ दोनों में अगर अच्छा परसेंटेज बन रहा है तो आपका सिलेक्शन बिल्कुल होगा, आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो हम यही कवर करने वाले हैं और क्या फ़ी लग रहा है, क्या सिलेक्शन मोड है, कितना वैकेंसी कौन सा ट्रेड में, ये सब कुछ इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो दोस्तों चैनल पे नए हैं तो पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, Biharwala Rjv यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए। यहाँ पे आपको अप्रेंटिसशिप और आपको रेलवे और जितना भी गवर्नमेंट जॉब है उससे जुड़ा हुआ खबर देखने को मिलेगा। तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं और अभी और भी सारा वीडियो आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारे चैनल पे मिलेगा, तो आप देख के आप जो है जो भी है जानकारी ले सकते हैं। तो चलते हैं अभी ऑफिशियल वेबसाइट पे, उसके बाद आपको दिखाते हैं। दोस्तों अभी हम ऑफिशियल वेबसाइट को खोल लिए हैं। उसके बाद देखिए यहाँ पे जो है नोटिफिकेशन है, आप यहाँ से डाउनलोड भी कर सकते हैं। उसके बाद जो है आप डायरेक्ट भी देख सकते हैं, हम इसका जो है लिंक डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, वहाँ से भी डाउनलोड करके आप समझ सकते हैं। दोस्तों अभी बात करेंगे क्या है सिलेक्शन मोड और क्या इसका एजुकेशन क्वालिफिकेशन है, उसके बाद जो है आपको बताते हैं। दस सौ चौवालीस के आसपास सीट है टोटल और बहुत ज़्यादा मात्रा में है, फीटर, इलेक्ट्रीशियन सभी ट्रेड के लिए निकला हुआ है। तो अभी नोटिफिकेशन डाउनलोड करते हैं, वीडियो के साथ बने रहें। दोस्तों अभी जो है हम नोटिफिकेशन डाउनलोड कर लिए हैं, आप देख सकते हैं ये नोटिफिकेशन है रेलवे भर्ती प्रकोष्ठ पश्चिम मध्य रेलवे। नोटिफिकेशन देखिए सत्रह ग्यारह दो हज़ार बाईस को निकला था और ये आप देख सकते हैं कि ऑनलाइन एप्लीकेशन सबमिशन डेट जो है अठारह तारीख से स्टार्ट हो चुका है ये फॉर्म, यानी कि अठारह नवंबर से स्टार्ट हो चुका है और ये सत्रह दिसंबर तक इसका फॉर्म चलेगा, यानी कि सत्रह दिसंबर को, उसके बाद जो अठारह से नहीं भर पाइएगा, सत्रह दिसंबर इसका लास्ट डेट है। दोस्तों आपको बता दें कि ये जो आप देख रहे हैं यहाँ पे टोटल जो सीट है दस सौ छियालीस जो है दस सौ छियालीस सीट पे वैकेंसी निकला है अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग के लिए डब्ल्यू सी आर में। दोस्तों विभिन्न डिवीज़न पे निकला हुआ है, सभी डिवीज़न का अलग अलग सीट है। अब अगर हम इसमें देखते हैं पहले तो हम सबसे पहले आपको बता दें सत्रह तारीख तक डेट है, आप भरने का तैयारी करिए, उसके बाद सत्रह के सत्रह दिसंबर के बाद नहीं भर सकते। अब सबसे पहले हम बात करते हैं, देखिए यहाँ यूनिट दिया हुआ है और टोटल यहाँ पे तीन चार पाँच डिवीज़न है उसमें निकला हुआ है। और इसमें देखिए जबलपुर डिवीज़न में तीन सौ चौवन है, आप देख सकते हैं एससी का जो है यूआर का था और एससी का एक सौ सैंतीस है, एसटी का तिरसठ है, ओबीसी का दो सौ चालीस है, ईडब्ल्यूएस का नब्बे है, टोटल आठ सौ चौवन सीट है, आप देख सकते हैं। और यहाँ पे जो है, सॉरी यहाँ पे एक मिस्टेक हुआ हमसे, यहाँ पे टोटल सीट 2521 है, यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है 2521, लेकिन यहाँ पे 1046 जो बताएं ये you are category का 1046 सीट है। अगर एससी का बात करें तो 375 है, एसटी का 181 है, ओबीसी का 674 है, ईडब्ल्यूएस का 245 है। इस प्रकार से टोटल जो वैकेंसी है आपका 2521 वैकेंसी, यानी बहुत ज़्यादा वैकेंसी है अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग के लिए, जिनका कि टेंथ में और आईटीआई यानी दोनों जोड़ के अगर किसी का 80% बन रहा है, क्योंकि आप कट ऑफ थोड़ा ज़्यादा जाता है अप्रेंटिसशिप का, आपको पता है, तो अगर कट ऑफ आपका जो है अच्छा बन रहा है, नंबर आपका बन रहा है दोनों मिला के अगर इतना आ रहा है तो आपका सिलेक्शन हो सकता है, क्योंकि आप जान रहे हैं कट ऑफ थोड़ा ज़्यादा जाने लगा है। दोस्तों अभी आपको दिखाते हैं यहाँ पे इस तरह से बहुत सारे डिवीज़न में निकला हुआ है, तो आप देख लीजिए कि आपका कौन सा सही है, आपका जहाँ पे देखिए जहाँ पे ज़्यादा सीट है वहाँ पे आप भर सकते हैं। अब बात करते हैं कि यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन, एज लिमिट पहले बात करते हैं। एज लिमिट 15 से 24 है, आपको पता है 15 से 24 वर्ष का एज होता है, लेकिन जो सेंट्रल गवर्नमेंट के रूल के हिसाब से रिलैक्सेशन मिलता है ओबीसी को, फिर आपका एससी एसटी को, ये सब कुछ इस पर लागू होगा। उसके बाद जो हैंडीकैप्ड होते हैं यानी उसको उनको भी मिलेगा ये छूट, सब कुछ इस पर लागू रहेगा। उसके बाद अगर हम बात करें एजुकेशन क्वालिफिकेशन की, अभी देखिए यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन आपका जो है मिनिमम क्वालिफिकेशन टेंथ पास होना चाहिए पचास परसेंट के साथ। एनसीवीटी या एससीवीटी, जैसे कोई एनसीवीटी वाला सोचते हैं कि क्या एससीवीटी वाले अप्लाई कर सकते हैं, तो इसमें दोनों जगह से जो भी यानी कोई स्टेट गवर्नमेंट काउंसिल से भी किए हुए हैं, एससीवीटी से भी आईटीआई किए हुए हैं, तो भी वो फॉर्म ये भर सकते हैं। दोस्तों आगे हम चलते हैं, उसके बाद बात करते हैं। तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे बहुत सारा ट्रेड है, ये सभी ट्रेड का दिया हुआ है कि विभिन्न सारा ट्रेड में यहाँ पे आप देख सकते हैं दिया हुआ है। उसके बाद मोड ऑफ सिलेक्शन की बात करते हैं तो देखिए जो सिलेक्शन होता है आपको पता है रेलवे में, खासकर रेलवे में अप्रेंटिस का जो सिलेक्शन होता है वो टेंथ का नंबर होता है प्लस आईटीआई का जो नंबर है, दोनों को जोड़ के दो से डिवाइड किया जाता है, जो परसेंटेज निकलता है उसी के बेस पे सिलेक्शन होता है। अब देखिए how to apply, अगर अप्लाई की बात करें तो यहाँ पे देखिए फॉर ऑल कैंडिडेट यहाँ पे देखिए एक सौ पर एक सौ रुपया लगेगा, जो कि रिफंडेबल नहीं होता है। आप सोचिएगा तो ये नहीं होगा। S C S T O B C और हैंडीकैप्ड ये सभी को नील है, यानी कोई पैसा नहीं लगेगा। वोमेन यानी महिला कैंडिडेट को भी नहीं लगेगा, लड़की को भी। तो यहाँ पे ये देख सकते हैं। उसके बाद अभी एग्जामिनेशन फ़ी, अभी देखिए यहाँ पे क्या है, पेमेंट ऑफ गेटवे। अभी देखिए पेमेंट ऑफ, यहाँ पे पेमेंट का जो है ऑनलाइन प्रोसेस है, ऑनलाइन भी आप कटवा सकते हैं या credit card, debit card, UPI, ये सबसे आप कटवा सकते हैं।
देखिए यहाँ पे रिक्वायर्ड जो डॉक्यूमेंट है ये सब कुछ यहाँ पे मेंशन किया गया है, यानी कि यहाँ पे देखिए ये, ये फ़ोटो का साइज दो बीस से पचास के बी के आसपास होना चाहिए। और देखिए यहाँ पे कैंडिडेट फॉर्मेट है पचास से दो सौ के बी के बीच होना चाहिए टेंथ का, और आईटीआई ये सभी का मार्कशीट होना चाहिए। उसके बाद देखिए कम्युनिटी यानी S C S T O B C का जो आपका जो जातिगत होता है वो लगाना पड़ेगा आपका सर्टिफिकेट, एन सी वी टी का मार्कशीट सर्टिफिकेट, ये सब कुछ जो है आप देख सकते हैं। फ़ोटो का जो के बी है वो सब कुछ यहाँ पे दिया है, तो इसको आप समझ लीजिएगा। उसके बाद आप देखिए, उसके बाद देखिए ये प्रोसेस अप्लाई का है, ऑनलाइन है, आप वेबसाइट पे जाइएगा, ये जो वेबसाइट है इसको खोलना है, उसके बाद जो है आपको अप्लाई कर लेना है। देखिए यहाँ पे क्या है कि अगर ये सब रीजन से आपका इनवाइट इनवैलिड हो सकता है, यानी रिजेक्ट हो सकता है फॉर्म, तो ये सब कुछ आप देख सकते हैं सही तरीके से भरना है। ट्रेनिंग ऑफ पीरियड जो होगा वो एक साल का होगा, आपको पता है ट्रेनिंग होता है एक साल का। एग्रीमेंट ऑफ ट्रेनिंग यानी एक साल का ट्रेनिंग होगा, अगर आप जॉब के लिए बाध्य नहीं होंगे यानी जॉब के लिए आप दावा नहीं कर सकते हैं। उसके बाद मेडिकल फिटनेस होना चाहिए, और जो आप अगर कोई तरह का क्वेरी है, दिक्कत है, आप यहाँ पे जो है इस नंबर के द्वारा आप जो है संपर्क करके पूछ सकते हैं, बात कर सकते हैं कि सर ऐसे ऐसे समस्या है, वो समझ सकते हैं। रही बात स्टाइपेंड का, अगर बात करें तो जो गवर्नमेंट रूल है उस अनुसार से ये तय करेगा कि किस तरह से स्टाइपेंड देना है। यहाँ पे कोई लिखा हुआ नहीं है, जो उन्नीस सौ इकसठ के तहत है उसके अनुसार से आपको स्टाइपेंड मिलेगा। तो ये सब कुछ देख सकते हैं आप और उसके बाद भर सकते हैं। यहाँ पे अगर हम नीचे आएँ तो देखिए यहाँ पे सभी जगह का जो है फॉर्म का दिया हुआ है। इलेक्ट्रीशियन में कितना सीट है ये दिखा हुआ है जबलपुर में, फिर देखिए फीटर में कितना सीट है ये दिया हुआ है, वेल्डर में कितना है, डीजल मैकेनिक में, ये टर्नर में, ये सब कुछ दिया हुआ है। उसके बाद जस्ट नीचे आते हैं तो फिर उसके बाद नीचे में मतलब सभी डिवीज़न का अलग अलग दिया हुआ है कि कहाँ पे कितना सीट है। तो ये सब कुछ आप चेक करके जो है फॉर्म भर सकते हैं। जहाँ पे आपको लगे कि नहीं यहाँ ज़्यादा सीट है तो हम यहीं अप्लाई करेंगे। उसके बाद आपको बता दें अगर आपका नंबर टेंथ में और आईटीआई दोनों में अगर बढ़िया बन रहा होगा परसेंटेज तो आपका ज़रूर सिलेक्शन होगा। अगर आपका परसेंटेज ठीक ठाक बन रहा है तो आप अप्लाई करिए, आपका सिलेक्शन बिल्कुल होगा। तो ये बहुत अच्छा अपॉर्चुनिटी है जिसका कि डेट है, आपको बता दें कि ये लास्ट डेट 18 तारीख के आसपास है, 17 दिसंबर तक। 17 दिसंबर तक यहाँ पे अगर हम देखें तो यहाँ पे देख सकते हैं कि 17 दिसंबर तक जो है आप लास्ट डेट है, उसके बाद फॉर्म नहीं भर पाइएगा। तो आप जल्द से जल्द भरें और सब कुछ अच्छे तरीक़ा से भरें और जो वैकेंसी है उस अनुसार से देख लें और उसके बाद जो है फॉर्म को भरें। ये बहुत अच्छा अपॉर्चुनिटी है, अगर आप कर लेते हैं अप्रेंटिसशिप का ट्रेनिंग तो आगे चल के जो फ़ायदा मिलता है रेलवे से जो अप्रेंटिस करते हैं वो सब कुछ आपको मिलेगा। तो दोस्तों ये अगर वीडियो अच्छा लगा है तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल करें, ऑल पे प्रेस करें ताकि हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।